बैर होना किसी का किसी से, भावना मन में बदले की होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। दोस्तों, अगर आप भी अक्सर टॉपिक्स को पढ़ने के बाद भूल जाते हैं तो इसका समाधान क्या होना चाहिए सर? आप उन टॉपिक्स को भी दोबारा याद करें जो आपको याद है। अक्सर वो व्यक्ति बहुत पावरफुल बन जाता है, कौटिल्य पंडित बन जाता है, जो अक्सर बंद कमरे में बैठ करके और चार-चार घंटे, छह-छह घंटे पढ़ाई करता है और उन टॉपिक्स को अहमियत देता है जो वो याद कर चुका है। तो जो टॉपिक्स आपको याद हैं उन टॉपिक्स को दोबारा पढ़ा करो, आपकी ये समस्या धीरे-धीरे सॉल्व हो जाएगी और आपके ऑटोमेटिकली बेटा पॉजिटिव स्कोर आने लगेगा। क्लियर है दोस्तों? अरे भाई बोलो, मोस्ट सीरियस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है? एकमात्र सॉल्यूशन है प्रैक्टिस अगेन एंड अगेन। चाहे हमें आता है, प्रैक्टिस अगेन एंड अगेन, चाहे हमें आता है लेकिन फिर भी हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम न्यू टॉपिक्स को, जैसे हमारा जितना भी टाइम है दोस्तों, अगर मेरा टाइम छह आवर्स है तो मेरे को क्या करना है, न्यू टॉपिक्स को अगर मेरा 60% टाइम देना है तो मुझे अपना 40% टाइम ओल्ड टॉपिक्स को भी देना है। इससे होगा क्या कि दोस्तों ओल्ड टॉपिक और स्ट्रांग होते जाएंगे और मेरी नॉलेज में न्यू टॉपिक्स ऐड होते जाएंगे। जो इस फॉर्मूले पर काम करता चलेगा, एक दिन उसकी तैयारी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी और उसकी जो भूलने की प्रवृत्ति है वो खत्म हो जाएगी। और ऐसा आपको आज से ही प्रैक्टिस में लेके आना है। और बच्चों ज्यादा से ज्यादा 15 से 20 दिन आप इस चीज की प्रैक्टिस करो, रिजल्ट अपने आप नजर आएगा। क्लियर है दोस्तों?